CNBC आवाज मोतिलाल ओस्वाल स्टूडियो से लाए आप दोनों को गुड़ आप्टनून अनुच मैं वो लोकेशन में पढ़ रही हूँ आप मेरे घर के काफी करीब पहुंच गये हैं बताइए वहां कैसे जाना हुआ तो हचता दिखें मुंबई मेट्रो यह लाइन जो शुरू हुई थी इसमें एक स्टेशन है मलाड वैस्ट जिसको मोतिलाल ओस्वाल ने आप पाय कर लिया है तो अब इस टेशन का नाम मोतिलाल ओस्वाल मलाड हो गया है तो आज यहां पर मोतिला लोस्वाल की टॉप टीम खुद मोतिला लोस्वाल जी और राउंदेयो जी हैं यहां पर तो उन्होंने एक इन्वाइट भेजा था कि यहां पर आईए और एक शोग करिए तो मैंने का छिटी ठीक है इसी बहाने स्टूडियो से भाह जाने को मिलेग तो अगर आपको थोड़ा मुझे पसीना दिखाई दे तो प्लीज उसके लिए मैं मार्की चाहूँगा लेकिन यहां पर इसके लिए आज हम इधर आए हैं आश्टा लेकिन आप एक काम पहरी है आपको बीरू हेडलाइन लीजिए उसके बाद पिर हम मार्केट की बात करें जी हां माकिट की डीटेल में चर्चा होगी लेकिन पहले नजर इस वक्त की सुर्खियों पर निश्टि सरो से रिकवर हुआ बाजार डेलो से करीब देर सो पॉइंट उचला निफ्टी बाइस पांट सो पचास के करीब कर रहा है कारोबार वहीं निफ्टी बैंक में भी दो सो अंको का दिखा सुधार मिड़ कैप में तेजी ज्यादा आज इंडिया विक्स भी 20 महिने की उचाई पर यूएस में रेट की कटावती की उमीद में मेटल इश्योर में जोरदा उचार निफ्टी मेटल इंडेक्स करीब 17% की थी जिए साथ कर रहा है कारोबार कॉपर रिकॉर उचाई उपर पहुंचने से विदानता में करीब 6% का उचाल हिंडाल को करीब 4% चड़ा हिंदुस्तान जिंक से जिस तर्बुस्टील एंडिसी जिस दूसरी शेयर भी आज जोरदार दिखा रहे हैं ख़दारी और अदानी ग्रूप चेहरों में आज जम कर हो रही है तेजी अदानी एंटरप्राइजेस 3% तो पोर्ट और पावर में 7% का दिखा उचाल अदानी विल्मा एनरजी और ग्रीन में भी 3-3% की तेजी अच्छे नतीजों से बालोकेशन इंडेस्ट्रीज में दूसरे दिन भी थी जिका है वह शेयर करीब 10% जादा कुछ हाल के साथ ने शिकर पर पहुंचा पिछले 6 सत्रों में करीब 22% चड़ चुका है शेयर और जोरदार नतीजों के बाद BEL का स्टॉक आज 6% भागा चौतित माही में कंपने का मुनाफ़ा 30% तो आए बद 32% बढ़ी करीब चटर हजार करोड की ओर्डर बुक से भी बाजार खुच वहीं दूसरे डिफेंस टॉक्स भीचम के BDL मस्गाउंट डॉक में भी खरदारी का जोर कराएंगे निफ्टी के 3 कंपनियों नतीजे सन्फार्मा ग्रासिम और प्रावगेट पेश करेंगे अपने तिमाही नतीजे करीब 20% बसकता है सन्फार्मा का मुनाफ़ा लेकिन माजिन्स पदराव समःब वहीं पेटरनेट समेट वाइदा की तीन कंपनिया पेश करेंगे अपने तिमाहिन दीजेए तो ये इस वक्त की सुर्ख्या लेकिन जैसे हम मेंचन कर रहे थे कि भारते बाजारों में एक बहुत जोरदार रिकवरी डेलों से आती हुई दिखाई दी है और सुबह में हम लगबग 22.600 के करीब पहुँचे इस समय 550 के आसपास ट्रेड बनता दिखाई दिया है अनुज रिकवरी आई एस्पेशली निफ्टी लेड है ये हाला कि निफ्टी बैंक भी डेलों से कुछ संभलता हुआ लेकिन बाजार में रिकवरी कैसे पढ़नी चाहिए अच्छी खासे रिकवरी आपको देखने को मिल गई है इसमें कोई हैरानी होनी नीची ये थी एक चीज़ देखने समझ देजिए कि मार्केट वोलेटाइल रहेगा और यह मारकेट अब वीक हार्टेट प्लेयर्स के लिए नहीं है यह मारकेट अब सिरफ एक स्वांग हार्टेट प्लेयर्स के लिए India Wix 6.5% उपार है अभी वह लेकिन उपरी सतरों से हलका हुआ और एक चीज़ आज सुबह हमने क्या बात कि थी कि metals पर focus करिए, IT पर focus करिए, basically अगले कुछ दिन तक focus करिए individual sectors पर, भले अगर आप market पर focus नहीं भी करना चाहते हैं, तो वो एक कर साड़ी अच्छी रहेगी, और यही देखिया, आज metals में क्या शांदार थेजी हो रही है, और यही चीज़ मैं लोगों को कहता हूँ, कि phases आते करेंगा, और इसके लिए आज बात पिविती की metals को chase करेंगे, तो वो इस तरीके से trade करेंगे, थोड़े दर में Nifty Bank Nifty की strategy पर में बात करूंगा, लेकिन आज तोड़ा ज़्यादा जगवत है इस चीज़ के उपर दुबारा एक re-emphasize करने के लिए, कि आपको focus रखना है इस interest rates related to use है, उनमें कोई दिक्कत नी है, कुछ दिन के लिए charge उन तक वहीं पर focus करेंगे तो बैठर है, बिल्कुल, अनुझ, क्या बतलब इस theme के अंदर का metals को pick क्या गया था, for instance IT, देखिए बाब बात करते करते, Nifty IT Dehype, almost इसका जो रुकसान था पूरो दिन का पूरा हो चु का setup ज़्यादा established है, कै as of now only कुछ इस करना चाहिए हो? यहां से metals index अगले 2 महिने में, अगर 20-30% भाग जाए, तो मुझे हैरान ही नहीं होगी, यह इस तरीके के राली जाती है in metals में, ठीक है, तो एक तरीका ही हो सकता है कि आप ETA बना ले, एक तरीका ही हो सकता है कि आप individual stock खुचन ले, खर यह बात हो कि metals की मैं आज की strategy पर आता अगर आप long हैं, तो बाइस चार्सोचार आपका stopper सुन गया, बाइस चार्सोचार बड़ी रजिस्ने से, मुझे लग रहा उसको निकलने में थोड़ा time लगेगा अभी, और उसके अलावा position थोड़ी कमी रखें, लोग रहें लेकिन position कमी रखें, जहां तक bank nifty के बाद है तो थोड़ी से वोलेटिलिटी रहेगी, अच्छा, रामदियो सर आ रहे हैं हमारे पास, अब फटाफट strategies निप्टाईए, उसके बाद मैं रामदियो सर के साथ एक interview स्टार परूँ, जी हां, तो वहां से भी अब एक perspective market का और वैसे वीरू इत्तफाक से, ये मलाड, कांद इतने सारे लोग भारते बाजारों में participate करते हैं तो एकदम सही जगा मोतिलाल ने भी identify की है उस branding के लिए, फटाफट से हमारे जानकारों को जोड़ना शुरू करते हैं और फिर बात करेंगे उनसे क्या trade लेना बनता है, fundamentals पर मयूरेश जोशी, technical panel में प्रकाश गावा, रामपुर्चीनी के नंबर्स यहां से आगे क्या इशारा कर रहे है, FI25 के लिए, metal सेक्टर में तेजी के पीछे, क्या triggers बनते दिखाई दे रहे हैं, और अफकॉस कल आने वाले नतीजों पर भी सुमेत और राशिश दोनों को जोडेंगे, मेरभू निरानी भी हम आए सार जुडेंगे आगे, लेकिन सीधे पैनल के पास चलते हैं, गावा साब बुड आफनून, बताइए आपका ट्रेड क्या रहेगा? 2, 3, 6, 4 पर ट्रेड कर हैं, एम्फिसस, टॉप का विन 2, 3, 5, 0, ज्यादा नहीं, टागेट 2,400 के लदर आते हैं, एम्फिसस पर एक बाइक कॉल इस समय आता हुआ, यह है फिलहाल वो ट्रेड जहां पर एक उपरचुनिटी तेजी की बन रही है, मानस आफ्टनोन, आपका पर ट्रेड जाटेड से अपर आफ करेंड जो हैं, आपके जो स्टॉप लॉसर से फिफ्तीन थाटिनाइन की नीचे रहेंगे, करेंड लोव ट्रेंग इस फिफिटीन से प्सिजाएं और फिफ्तीन से पार्मा में सट कर सकते हैं, फिभ्तीन का यॉप्शन में पचास यहां हमारा पैनल बिलकुल वहीं स्ट्राइक करता हूँ जहां पर मोमेंटम है निफ्टी आइटी फार्म दोनों इंडिस्स टेहाई पर आगे रचना जी गुद आफ्टर नून आपका ट्रेड इस वत का जी गुद आफ्टरून और मेरा इस वक्त का जो ट्रेड रहेगा तैट इसको हम लॉंग करेंगे यहां पर अच्छा मोमेंटम है राइटी आज एक इंपोर्टन्ट रेजिस्टर्स को क्रॉस ओवर भी कर रहा है और यहां पर विपरो अगरा में टेक महिंदरा में सब में भी कि तरफेसरेंट में हमारा टागेट होगा 1375 है अब्धर आपने एक्सेल टेक्नोलजी जे जी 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 चिएस एच्छल टेक्नोलजी बाया है आपको प्रीक्री स्कीन प्राइज रखिगा है और और एडिंक करीब करीब 1350 पर ट्रेड करता हूँ जदिनी गुद आफ्ट बिटानिया में होगा, बिटानिया का डेली चार्ट पेक ट्राइंगल पैटर्न फॉर्म हुआ है, हम एक्सपेक कर रहे के यह और एंडिसिपेट कर रहे के यह पैटर्न उपर की तरह प्रेक आउट आएगा, तो 5300 के टार्गेट के लिए लॉंग की सला रहेगी, एक उपरचुनिटी, तेजी की 5000 का स्टॉप लॉस जरूर रखेगा, प्रिशांत आफ्टनून आपका ट्रेड, तो यहां पर मैं मेटर्स के साथ ही रहना चाहूंगा, और JSW Steel में एक बहुत अच्छा ब्रेक आउट आया, अच्छा वाट मैं इसलिए उस कर रहा है, क्योंक तो यह फिलहाल JSW Steel में एक बहुत तगड़ा पुल बैक आज देखने को मिला है, उन नंबर्स पर जहां पर हमने देखा था थोड़ा सा फीका पन्थ है, तो यहां पर में ने देखा था थोड़ा सा फीका पन्थ है, इस्पेशली दोमेस्टिक बिसनिस के मत देना सेर, मयु पिविट लेबल्स जो हम मॉनिटर करते हैं, मरकेश मित में वह एरांड पूर इस्पास, तो यह लेबल्स अगर निकाल दिये तो यह थिंग बहुत अची तेजी आसकती है, इस्टॉक में दो तीन की रिजन सेग, जो फॉमिलेशन सेल्स की ग्रोथ रही है, बीसी के लिए, यह काफी सिगनिफिकेंट रही है, इस्पेसिकली फॉमिलेशन सेल्स मार्केट, जहां पेक 20 से 21 प्रतीशत की सबर्दस ग्रोथ देखी गई है, फंदरा सो करोड की टॉप लाइन इनों में पोर्स किया है, जो पिछले नौ मैंने, पिछले वर्श में लगबक साढ़े 14 प् प्रतीशत कॉंटिबूट करता है, टॉप लाइन का, और यूस मार्केट, इस बिगेस्ट मार्केट, इस पर इस बिगेस्ट मार्केट आपको बादा किया था, कि आज कुछ आपको खटकर देखने को मिल रहा है, CBC आवाज का एक स्टूडियो का अंश आपको मलाड वेस्ट के मेट्रो स्टेशन में भी दिखाई देगा, जहाँ पर अनुझ मौजूद है, और अनुझ के साथ इस समय अब रामदेव अगरवाल भी जुड़ गया, अनुझ इन फैक्ट मैं उनका लेक पढ़ रही थी, ज रामदेव सर के साथ मैं जब भी बात करता हूं, रामदेव सर फिलकर बात करते हैं, तो बहुत चीज़ों बात होगी, लेकिन रामदेव सर सबसे पहले तो, यह मैं यहाँ पर आया, और वैसे गर्मी काफी है, लेकिन एक इंट्रेस्टिंग चीज है, कि मलाड स्टेशन कि मारा बहुत जादा रिजन संबंद है, अच्छा, मारे थीन हार इंप्लोई यहाँ से सब्देव करते हैं, महाँ बैठते हैं, तो यह को उनसे चानेक बड़ता है, बुसरा ही है कि बहुत सही लोग जो जो प्रेवल कर रहे हैं आजकर, आपको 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 आपक आपको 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 आपक आपने बोला कि आपका यहां बड़ा ओपिसर तीन हजार लोग यहां पर बैठते हैं, प्रोड़क्टिविटी इम्रू हुई है कि उनकी मेट्रो आने के बाद जो ट्राफिक कट हुआ होगा, रोड ट्राफिक कम होने के बजाए, आप स्पेशली मैं आप काफी लोग बोरिव तो अगर ट्राफिक बीट हो रहा होगा, तो क्या प्रोड़क्टिविटी इम्रू हुई है मेट्रो के बज़े से? इसके पिसमें फिनांशल के अन्वाल्ड है, वो सब छोटी चीज़ होती है, लेकिन क्या ये आगे जाके आप इसको पर्मानेंटली स्कॉंसर करेंगे या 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 ये अभी नियर टेम के लिगे लिगे देखे हैं, जैसे ऐसे आएगा उसके इसाब से, I mean, we'll keep our things on, so I think we'll, ए करेंगे लिगे कैसा रिजल आपना है, तो उस पर भी आप कोईशिश करेंगे, जैसे बिट करेंगे, जैसे बिट करेंगे, जैसे बिट करेंगे, but it all depends on the experience over here. एक चीज बहुत क्लियर है, दो फील्ड जनों ने बहुत ज़्यादा पैसा बना के दिया है पिछले दो साल में, एक तो railway related stocks और एक आपके फुद की फील्ड वाले stocks, आपका फुद का स्टॉक में मल्टी बैगरे चांस देगे, क्या ये जो ब्रांडिंग है, ये एक तरीके से बता रही है और यहां पर इस तरीके की भीड है, एक तरीके सा बता रही है कि ये दो सेक्टर्स अभी भी यहां से मार्केट के लिए बहुत ज़्यादा उपका हूंता है, आपको दस है डालर तो पोजिने अपने अपने लाइटाइम में, तो दो है चालिस तक की जननी त से बततेश फिर चालिस, बततेश तक अपना आठ टेलियर होगा और चालिस में आपका शोर टेलियर होगा, तो यह जरनी को अपने सामने है, तो इसमें सब यह Metro बी साल पहे दो है अब Metro आ रहा है, ऐसा नहीं कि ए टेक्नोलोजी नहीं तो साल पराणी टेक्नोलोजी है, बसक सब्सक्राइब करने साल पहले, तो पहले सजादत आप कम है, बट युनिद मनी, युनिद गॉर्डमेंट मनी तो अपने पैसे तो अपना ही है, पैसे तो सरकार लगा रही है, बद सरकार के पास पैसे आने चीने, आज आपके पास 40 लाग कोड़ों का रेविन्य होगा है, प्राइविट पार्टनेशिप है, उसको भी लगना चीना है, कि पैसा आप मेलेगा वापस, आज हम लोग भी कुछ खर्च कर रहा है, तो हम लोग कोई समझ में आता है कि एकनोमे में उतने कस्टमर्स हैं, जो इस इस इंवेस्टमें को जस्रिफाइब करेंगे, तो हमारा जो एड बजट है, या फ्रमोशन बजट है, वो बढ़ते चला जाएगा, एक में हम पूरो को पूरा यहां सरी स्टेशन ले ले ले, इसको लिया है, तो आप ये तो दिमाग में लाकर बैटे होगे कि एक साल में उससे ज्यादा मुझे बिसनस में जाएगा, ना भी मिले त स्टेशार्माइए, 1000 कवा यां में जाएगा, यहां में प्रιदर दिमारा में आ संसेक्स डेटा मणाग के जाएगा, इसको माएगा आपके साफसे़ और आधार आ तो आ जोसना में, तो आप संबझेडते हैं किसमाख धु przy 16, 29 और बहुत खराब होगया, 30, and बहुत अशा ह के थे की हम तो जब ने उनसे बात की थी उनने का था कि आप तो चैनल करने का तो आपको डूदधा निटिंग वेसे तो आपको आप वारा साल में आपको आप पाट दूज़ चाहिए पंदर साल में पंदर साल में हो जाएगा तो मताब आप समझ दो है चाहिज में आपको देर लाग निक्नी दिखना चीज़ है पल्कुल देखें जो हमारी ओडियंस तो कहेंगे काष राम जो साल की मूं में घीशकर होना का की साड़े बाइस को पच्छिस समाझ देजे पच्छिस हो जाए तो हमारे तो थो क्या रेटे टेटर साल में रहा है तो पहुत करेक्शन से और इतने बड़बड़े करेंगे पसन करेंगे का रेक्षें सब्सक्राइब आप यहाँ जो पहले होता था दा वाली करेक्शन उसकी पॉसिपिलिटी खातम होगी है क्योंकि टेल का पैसा इतना है आप में मानते हुआ है उसे कहां जाए तीस तका करेक्शन होगा तकिन वहगा थे तो कि नहींगा तुक्त वहां लेकिर अपन लोकल खरिग रहें तो उसे कारण से थोड़ा बैलेंस रहेगा उसे कारण से हमेंसा भफर रहेगा उस दिन जो है न हमारे हाँ न हाँ आट-डर सया कमा लेने वाले रहेंगे उसे कारण से ऑप आप अच्छ पर कोई दिन ऐसा है कि और नहीं टेंशित एंट इसके बटो कह रहे हैं कि इतनी शांदार आर्णिंस रहता है यहुंद कफी कुछ माजिन काइब लेकिन अब शायद मार्जिन यहां से और आगे बढ़ेगा नहीं यह को पिख एक जितना उपर से आप प्रेश्ट डालो के भी आप चाहे चाहे के परोष क्रोटे करो चाहे फिसकल पॉसिट करो जो इसे आपको अपर डिए पर कि अपर जो सथा है वह ठागी हो सकता है तो आपको वोल्म गोथ तो यह जो मार्केट में फुड़ा सा एक रिस्क लो कह रहे हैं इलेक्शन को लेकर, कितना जन्वेन है यह रिस्क या कितना आप लग रहा है कि जादा जबर्दसी का पिर्दक्टर है जादा जादा टेंशन लेने का नहीं आपको लगता है जो बिचार है आपने हज़ारों को लगार करते हैं उनका 295, 295 का ऐसा कुछ आता है नंबर तो इस तो दिमाग क्या करने का आपको सेम गॉर्मेंट आएगा दस तो नबे आजाएगा कि मेरे को लगता है 305 प्लस बाइनस 10 भी जब बीज़एपिकर मेरे खिए बादे प्लस ही बोलूगा लेकिन वह गोंता है वह जो रेज में आएगा अब तो क्या टेंशन है सेम ग़र्मेंट आएगा अगा पॉलिशी आएगा फर्स अजिगर्स का दमाक आएगा उस तो सब्सक्राइब कर आएगा यह जो आपने बोला यह आपके हसाब से जो आपने थाम मेंशन कर रहे हैं, डिगार्डलेस और प्वलिटिकल आउटकम है, यह तो आते रहेंगे, इसमें बड़े-बड़े धमाके होईगे, ग्लोबल धमाके थोड़ी दो सत्ते हैं, जिसे नाइनेदे होगा, वाट किया दो बड़ी, जिसे नाइनेदे होगा, वाट जो बड़ी, जो आपके जो पैसे कौपर पी जा रहे हैं, जो यह सब पैसे रहे हैं, अब उनको पैसे आएंगे, मैं कल गया था, लास्ट मिझा बजने, एंपी इंदाओ, तो इंदाओर में आप जाईए है, एँच्छे बना होईए इसेफ्स्मार्स बणाओगे बना है, मैं दो जो देख आया है, गर्मी बहुत थे, but you don't feel like you're in MP, you feel like you're in some industrial park in US or something. यह जो नया जो अतार आ रहा है, प्राइवेट इकोडी का या जो IPO के पैसे का जो खापट साइब उसका इफेक्ट फड़ा गाप से आएगा, आपने पैसे देने शालू की है भी 6 मेना पहले एक साल पहले, तो उसका जब फैक्टियो बनेगा, पर रिपेवेंट कर रहे हैं, स से कि अब्सका इफेक्ट अब्सका इफेक्ट अपको भाव बढ़ गाए, पी मुल्टिबल 15-15 अपटीस हो गाए, इसलिए फिप्तिन पर इसलिए परस्ट बढ़ गाई तो अब्सका पर तो मार्केट का पी इसलिए प्सका ना पड़ेगा, पी गिर जाएगा ना आपस यह जो आपको पर इसलिए पर इसलिए पर इसलिए पर तो जो यह जो में शेक्टर रहने वाले हैं जैसे डिपैंस हो गया, मैं। अब्सक्रिंग हो गया, सबसे आधा पैसा इन्होंने बनाया है पुछ भाही मैं देखेंड है साफ वानि रहेंगे जितन अब्सक्रिंग ही है टृक है जिह इस है है हीरो मोटकॉप अपका है जलने देखे हैं तो द्वाइब कारी आप मेर्सेडी नियुकर बरूसायके तो एक अप देखें दो चार मैने से बहुत सब्सक्राइब आप आप देखें दो चार मैने से बहुत सब्सक्राइब कंपनीयों थे उसकित बडेक्षार को फ्री आप दोशुमस्री तो 100-0-8 trillion ताटा मोडर देखे चार्ड इडिट का स्टॉक हो गया यह क्या हो रहा है यह मतलब माद इसक्रेशन इस अरफ इड़े लेवल अभी तीन चाह दिन पहले नियूस आई थे कि इस साल का मौन सूनर्मल दने वाल है तो जो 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 भूस्ट्रेस है वो लग राको कि साल शाया वॉटाओ जो अधिया ना अब कि आखे से किंजी फादा नहीं है ले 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 लुटत जो जाएगा उसके बाद तो बोला गे होगा प्रच्छी थीजिए थाग प्रच्छी यह को पादाया है । आपकी चंदन जर्बाद बात ओती होगी बात तो यह इधनी FIA सल्मिक्ट आरी है और भी FNOR में से विच्छी आरी है वे अप्रशाया थे लिए वार्शाया थे लिए अब याप रहत है। तो मैंने एक हपता जो ना पंदराव इस दोह से मिलाएं। मैं पलाएं उंक्ता कोई भी बिशने करी हैं। यह ज़िस वाइट हैं। यह थे रहे हैं। यह रहे हैं। एमर्जी मारकेट वॉक्स यह रहर है। यह रहा मुझे कवाएं। जयरी हैं। मुझे लिए ने काशिया। यह समुझे कुछ कमाया नहीं। यह रही है। आजभा मारकेट रही हमें। अब इस पैसा कहा जाएगा। लेकि हमारी मार्केट में बना पैदा लेकिन डॉलर के वज़े से उतनी हुआ है ये बंदे का जो है उसे 20 ब्लिन ओर लगाया था आठ इंडिया में और बारा चाइना में तो उसका बारा का आठ हो गया और आठ का इंडिया में बारा हो गया सब मिला के उसको वह करें तो वह बोलता है कि भाई मैं क्या करा हूं तीक इंडिया थाउड़ा था आठ का इंडिया थाइन आठ का इंडिया थाइख वारे में वह रहाया हुआ है वो से लोकूरेसी जो है महात वी एो जो आपके सब्गाम, इस तार ःवो ति धिरतें 2 गात रखेंगिगा जिया हम तो अपसी आपक्यां में जो आज फिरत्ग उतकविदे हूनिया जाआ अभी जो आपने बोला है ब्युकुल मनता हूं बात होगी युएस में इतना पैसा बन रहा है अभी युएस में रेट कट भी शुरू हो जाएंगे तो अभी हमें मान लेंगे का पैसा अभी कुछ टाइम तक युएस में रहने वाला हमारा कि अभी में रहा है कि आप युए अभी हमें लुए सम्थी के बात करें रेट कर लिए रेट कर खब खाब आएगा वह भाई लोग बोलते हैं कि जब सेंटाइगा चार कट आएगा अभी तो पहला कर से चलो तो करो को सरा अभी दाए ताम कि छिना आप में डावेट युए भ लो थे हैंहे टिए उने दोस्ता हैं ने चैनल के कि उन्हका जो इन्हुगरेशन था उसे पहली है कि ऐनोंने था एक आप ता जशा ओना था लेकिन ओपने अनुगरेशन इनुगरेशन करना था यूप और अब आप अन्हों ऐए आप पर जाहिए रहांगे रूसार का जरुड की करें उत्ता जाधा पैसा शायद भारत में आएगा यह बहुत ही रार केसे में हम दोनों देशों के साथ ऐसे कहते हैं लेकिन वह एम पैसा भारती बाजारों में आना लगेगा और तो बहतर रहेगा ऐदर वे इस मार्केट पर लोटते हुए वीरू एक अच्छा-खासा माह हओ लिए और इसमाल बना हुआ है और कुछ स्टॉक्स के पारशियों जो परिस्टेइंट नहांग हैं आज की इसस पूरे मूव में और Metals, Metals, और सिर्फ Metals की ही बात हो रही है, हभी भी. बिल्कुल, बेल्कुल हश्टा था, देखिए मैं दो होती होती ही यहां स्टॉक्स मांकर दू क्योंकि यहां पर कुछ मेंज मेंट जुड़ी है हमां साथ. एक बड़ा बदला हो है, देखें, मेटल चला, मेटल अभी भी चल रहा है, फार्मा चला, निफ्टी फार्मा इंडिक्स रखेगा, डे हाई पर आके ट्रेट करता हुआ, और जो पैनल ने हमारे पिक किया था, देखें, क्या खुब सूरत है, फार्मा और आईटी के इस पर आपका, और फ्यूचर्स या फिर कोई एड़ दमनी कॉल पर आपका टेक, टेक महिंदा, डे हाय पर आके ट्रेट करता हुआ, विरु जी, सबसे पहले तो मुझे लग रहा है कि इसमें बिल्कुल बने रहना चीए, तेरा सो का स्टॉप लॉस रखें, बारा सो पिच अब बने रह सकते हो, और जातक ऑप्शन की बात है, तो इसकी जो तेरा सो बीस की कॉल है, 13-20, स्लाइटली एड़ दमनी कहेंगे इसको, और ये करीबन अभी चल रहे है, 26-27 के आसपास, 27 के आसपास, इसको हम खरीच सकते हैं, और स्टॉप लॉस रखेंगे आज के लो पे और हमारे साथ अब जुड़ रहे हैं, बल्रामपुचीनी के CFO प्रमोट पटवारी, उनसे बात करते हैं, उनके नमबर्स को लेकर, रेविन्यू में, Q4 में 4% की गिरावट थी, और नेट प्रॉफिट करीब 20% गिरा, बात करते हैं, प्रमोट जी, गुड आप्टर नून, अनुच, यह जो शुगर सीजन है, 23-24, हामें उम्मीद है कि क्लोसिग इंवेंटरी करीब 8.9 मिलियं टन रहेगी, और बहुत इनीचेल अनुमान यह आ रहा है कि नेक्स्ट यह ग्रॉस लेबल के शुगर का प्रॉड़क्शन 31 मिलियं टन रहेगा, अगेंस्ट 29.5 मिलियं अनुमेस्टिक अनुम्शन, सो इस बैलेंशीट को ध्यान में रखते हुए है, एक रीजनवल अनुम्शन यह बनता है कि गवर्मेंट आप इंडिया मौनसुन सीजन सेप्टमबर के आउगस्ट यह सेप्टमबर के बाद इथानॉल प्रोग्राम वापस रिवाइब करेगी ऐसा हमें हमारी इंटर्नल व्यू बन रही है, वो जदी आती है, तो जो भी वॉल्यूम लॉस हमें इथानॉल में हुआ है लास्ट यह जिसके कारण आप कहारे हैं कि हमारा लास्ट वाटर का नंबर थोड़ा डाउन आया है, तो वो रिकवरी आ सकती है जदी इथानॉल की तो अभी एथनॉल वाला प्लान पूरा वापस टारगेट पर है क्या और अब तो इलेक्शन भी खटम हो जाएंगे अगले आफ्ते, तो क्या अगले साल ये मान के चलें कि एथनॉल आपके लिए बहुत शांदा परपॉर्मेंस दिखाने वाला है, अनुच, अब जो भी हो पाइदा नेक्स्ट येर में मिलेगा, तो नेक्स्ट शुगर सीजन कहीं चाहे या नेक्स्ट एथनॉल शुगर कहीं वो उसी साल मिलेगा, और हमें पूरी उम्मीद है, on the basis of surplus sugar available into the system, that government will reconsider their ethanol program. सर, आपका FI25 के लिए क्या plan है CapEx को लेकर, मैं थोड़ा सा आपसे माफी चाहूँगा, क्योंकि मुझे आपकी आवाज सोने में फुरे दिक्कत आ रही है, यहाँ पर, मैं एक्चुली स्टूडियो में नहीं हूँ, FI25 के लिए आपका क्या CapEx plan होगा? FI25 के लिए अभी और कोई भी हमारा aggressive CapEx plan है नहीं अभी, जो normal CapEx होता है वही है, इसके अलावा कोई aggressive CapEx plan नहीं है, हमारी आज के दिन में जो केन क्रशिंग कैपसिटी और इथनॉल कैपसिटी है, वो हमारी इथनॉल कैपसिटी इजिली 12.5 करोर कुंटल ऑफ केन एन्वली ह सकती है, हम इस साल, इस सीजन में हमने 10 करोड, 9 कुंटल जना करश किया है, सो काफी headroom है, existing capacity ही, जदी केन और बढ़ती है, तो उसको एंडू करने के लिए तौरी इस समय किस तरह की demand देखने को मले, क्यूंकि है summer season में वो चीनी की demand में अच्छा खासा पिका पाजाता है FMCG players, ice cream manufacturers, etc. की तरफ से, अगर उसका एक अंदाजा दे सके compared to last season and ये pricing में कितना reflect होने लगा है, प्राइसिंग में काफी कुछ reflection आया है, currently हम लोग 39 के आसपास चीनी बेज रहे हैं and every month जो Government of India quota release करती है, इसको जदी अपने compare करे corresponding period last year से, तो आप देखेंगे की काफी इजापा हो रहा है, demand में, हमारा internal assessment ये कहता है कि करीग 287 से 290 लाफ तन की चीनी की खपत होएगी, sugar season 23-24 में, और 24-25 में हम 295 लाफ तन चीनी, domestic consumption के लिए देख रहे हैं प्रमोजी, मैं अगर डिस्टेरे सेग्मेंट में आपके वॉल्यूम्स और इसबार का जो एवरेज रियलाजिशन हुआ, तुरा सस्के बारे बेटिपनी चाहूँगा, sir, volumes कैसे रहे और एवरेज रियलाजिशन इस कौर्टर में आपका कैसा रहा, sir? वॉल्यूम्स और डियलाजिशन दोनों लोवर साइड में थे, the reason यही था कि government ने एक rationalization किया था, restriction किया था, juice-based and behavior roots से ethanol बनाने के लिए, आपको जैसे ध्यान होगा कि जैसे juice-based realization जो होता है, वो हाइस होता है, तरी 65 रुपीस पर लिटर लास्ट येर था, तो वो replace हुआ आपके lower price ethanol से, इसके चलते आपकी average violation डाउन आई, and volume इसलिए lower आया, क्योंकि government ने एक restriction किया था, juice-based ethanol बनाने के लिए, जिसकी हम चर्चा कर रहे थे कि आने वाले साल में, ये restriction हट सकता है, क्योंकि काफी sugar system में अब available हो गई है, ठीक है, तो मैं अंदाजा लगा रही हूँ कि second half में वो restrictions हट जाएंगी, और फिर स्थिती normal या फिर बहतर हो सकती है, इस business के लिए, इंपक्त आपको sugar season के हिसाब से भी इंक्रिमेंट आएगा, जैसे crushing हमारी स्टार्ट होती है, नवंबर एंड में, तो हमारे पास चार मेने की working होती है, December, January, February, March, वो इस policy revisit होईगी, उसका impact इन ही चारों मेनों में आएगा, और उसके beyond next year जाता है, सर्म, अगर एक अंदाजा मुझे यह दे सकें कि आप लोगों ने वो बायो प्लास्टिक स्वसिलिटी भी शुरू करने की बात की थी, कितना capex है, कब तक कारोबार वहां पर शुरू होता हुआ दिखाए देगा, क्योंकि बायो प्लास्टिक से एक ऐसे एरिया है, जो सरकार भी इस समय अच्छा का, अग्रेसिवली पुश करना चाहता है। एकदम सही कह रहे हैं आप, यह हमने अनॉंस्मेंट फेबरेरी में किया था, हमारा इनिशियल अनुमान यह है कि दो हजार करोड रुपे का यह प्रोजेक्ट है, इसके पंडिंग हम देख रहे हैं 1200 करोड का टम लोन एंड 800 करोड इंटरनल अप्रूवल, यह प्रोजेक्ट कम्प्लीट करने में हमें 30 मैने लगेंगे, तो यह जो 800 करोड का इंटरनल अप्रूवल है, यह डाही साल के पीरिट के उपर डपलॉई होएगा। और अतिरिक पैसे रेस करना था वो हो चुका है यह करना पड़ेगा बोइंग फॉरवर्वर्ड? यह राजवली करेंगे, अभी कुछ भी नहीं रेस किया हमने, हमारा आज का, आज की दिन में existing term loan करी 450 यह 60 crores है, जब तक यह नया loan books में fully आएगा, तब तक यह loan पुरा repayment हो जाएगा, जो existing है, जैसा कि मैंने कहा कि यह project को implement करने में ढ़ाई साल लगेंगे, तो term loan भी ढ़ाई साल के ही, अगधी के उपर ही बलरामपुर की benefit में आएगा। प्रमो जी बहुत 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 चुक्रिया, अमार ले समय निकालने के लिए और गुड़ लक्स फॉफ एफ़ाई 25, आपसे बात करके तो यही लग रहा है कि यह sugar season और especially monsoon के बाद वो ethanol program अगर सरकार शुरू करती है, तो यहाँ पर भी एक बहुत बड़ा लीवे आप लोगों को मिलता हुआ दिखाई देगा, उस business को फिर scale करने का, आज हला कि वो stock थोड़ा सा नरम कारोबार करता हुआ, जरूर दिखाई दे रहा है, बहराल यहाँ पर commentary मजबूत company की इस समय नजर आ रही है, कुछ और counters की बात करते हैं, एस्पेशली वायदा बाजार के कुछ trades जो आज काफी active है, एक stock जो काफी समय से मानस आप ट्रैक करते आए हैं, AB Fashion and Retail, आज के volumes और आज का price action, अगला पड़ाव क्या रहेगा? बिल्कुल अच्छता जी देखें, यह एक price breakout है, लेकिन हमें यह भी ध्यान रखना है कि हमने एक move देखा है 210 रुपए से लेकर 275 तक, बढ़ जिस तरह के patterns medium पर longed up chart पे हैं, मेरा समझने यह हैं कि next move में आपको 320-325 तक के भाव देखने को मिल जाएंगे, तो अगर आप एक positional trader है तो आप यहाँ पर खरीदारी कर सकते हैं, 269 का stop loss लगाईए, सबसे पहले 300 रुपए और उसके उपर 315 रुपए के आप target set करिए ABF RL में Okay, ABF RL पर आपका take है, और कुछ conference लेका है जो कि अच्छा move दे रहे हैं, आपके screen पर एक बार रखेगा Dixon, Dixon का move strong है, Dixon अब day high की trajectory market rate कर रहा है, और प्लीज एक बार screen पर रखेगा, रचना जी, Dixon पर आपकी reading क्या कह रहे हैं, आप इसको कैसे approach कर रहे हैं, आप इसको बत रचना जी आपने वो जो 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 बीच में एक चोड़े से ट्रेडिंग सेशन वाले ऐसे चांटिवरेशन होने जा रहा है, तो चार्ट सेट अप बिल्लू पॉर्फेक्ट है, जैसी पहले केंडल बनी फी प्राइडे को ऐसी दूसरी चार्ट पर सकता उसलिए का दीच बेली चार्ट सेट अप है, तो यहां पर स्टेंग बहुत है और आप सपोर्ट के लिए 8,780 का लेवल जब तक सस्तेंफ करेगा, तब तक पोजिशनली यह कांप यो बायों डिप्स रहेगा, तो ऑवरिवर डिप विजर बाइग और जख बॉश्यु Dixon Technologies 9153 पर मैं कुछ इंटरे स्विंग्स को पकड़ने की कोशिश कर रहा हूं और I think जो मेरे पास options की sheets से उसके मताबिक जो stock अच्छा कर रहे हैं और जो crack हो रहे हैं इसमें crack होने के क्रम में तरह एक बर आप मारुती को लेके आई हैं इंटरे लोग पर ट्रेट करता हुआ और अज काफिस softness 12495 पर है बार अभी चोड़ता हूं क्योंकि इंडिसी अच्छा करने में किसी शॉर्ट ट्रेट पर एंफिसाइज नहीं करूँगा थोड़ा सा PSU बैंकों की तरफ बढ़ते हैं सुबहाइ SPI ने एक बहुत स्ट्रॉंग मूव जनरेट किया था 832 पर अब एक कुछ हद तक कैच अप चलता हुआ इंग रस्ट आफ पी एस बैंक जो है न वो कही न कहीं उस डिफरेंशल को भरने की कोशिश करते हुए अब एक्जक्ली इसी वक्त कैंडरा बैंक 20-day X प्रूश्मिंगे विच की आपकर ट्रीट करता हुआ आपकर व्यू प्रकाष तरह एक पर कैंडरा बैंक को देखेगा वाई डिशन्स काफी अच्छे खासे हैं यहां पर आपकर विउस पर कैंडरा बैंक पर अच्छा लग रहा है कैंडरा बैंक में एक ओपरचिनिटी इसमें ट्रेड की साफ तोर से बन रही है लेकिन एक पूरा पॉकेट जहां पर सुबह से ही अच्छे खासी रौनक बनी हुई है उसकी बात करते हैं आप देखें वेदान्त स्टॉक करीब 7% उपर है JSPL करीब 5% के गेंज पर JSW टाटा स्टील और आज का आउट परफॉर्मा हैं डाल को इन फाक्ट हिंदुस्तान जिंक जैसे ट्रेड्स भी आसमान चुरह है तो आज ये ट्रिगर जो आज ट्रिगर कहें या फिर तेजी का करंट कहें जो इन मेटल कंपनियों में दौड रहा है उसके पीछे क्या-क्या कारण है और ये कितना सस्टेनबल मूव है या तिन हमाई साथ जुड़ गए है या तिन एक बहुत अच्छी तेजी देखने को मिल रही है लेकिन यहां से एक तो क्या कारण है और कितनी ये चमक और बढ़ पाएगी तो देखिए जहां तक की महीने में यानि 20 दिनों में आपको देखने को मिला इंक्लूडिंग आज का 18% का मूव वेदानता इस महीने में 22% उपर है नाल को और हिंडाल को 7-8% की बीच उपर है तो क्लिरली नॉन फेरस मेटल्स में आपने जबरतस तेजी देखी है और स्टील स्टॉक भी पीछे नह 5-6% के आसपास उपर हैं रीजन हम लोग अगर हम देखें तो क्लिरली कमोडिटीज में एक बड़ी लहली होरी ही ग्रूबली अगर हम चाइना की बात करें तो वहां भी हमने बहुत सारे फिनैंशल रिफॉर्म जिसके कारण मेटल स्टॉक्स में ऐसे भी मजबूती रही थ आसपास आपको सिल्वर आता हुआ नजर पढ़ रहा है मल्टियर हाई पर यह कमोडिटी देखने को मिल रही है और जिंक भी लगबग 10% उपर है इसी महीने में तो सिल्वर और जिंक ये दोनों में डबल डिजिट रैली के चलते हिंदुस्तान जिंक के शेर में आपको मु कोपर लगबग 14% बढ़ता हुआ नजर पढ़ा है एक महीने के कारेकाल में तो दोनों ही अल्यूमिनियम और कोपर के मोमेंटम के चलते हैं आपने विदानता हिंडाल को जैसे नाल को जैसे नामों में एक बड़ा तेज माहौल देखा है और स्टील की भी बात करें तो कहीं यहां बड़ एक तगड़ा मोमेंटम में इस टॉक्स में बनता हुआ साफ दिखाई दिया शुक्रिया आप यातिन ने सब्डेट के लिए Mayuresh, अगर fundamentally आपने कोई ट्रेड लेना हो क्योंकि यह सीम काफी अच्छे तरीके से यतिन ने हमें समझाई है आप किस स्टॉक पर जादा बायस रखना चाहेंगे तेजी करने का इस समय सितर जी, I think within the steel stocks, the better play will be जो integrated players है और इसका reason बहुत सिंपल है क्योंकि at some point of time, जैसे China and the rest of the globe, the rest of the globe, the rest of the stocking start होगा तो जो input costs है, which include iron ore, which include bauxide, which include alumina, which include cooking coal, इस सारी कीम्थे बढ़ेंगे अलोंग इंक्रीस इनलिमी रेलिज़िएशन इसलिए, इसलिए, vertically integrated players, in my opinion, can still continue doing better, domestic demand strong है और operating leverage play out होगा, with better numbers playing on a EBITDA front, तो JSW steel within the steel names, जहां पर integration ठीक ठाक है इसको ज़रूर जहन में रखा जा सकता है, यह हमारे watch list पे ज़रूर है, within the non-fairous place, हिंडाल को, क्योंकि इसके पास भी mine capacities है, aluminium की capacities है, अच्छा की capacities है, and generally I think the demand should start moving higher, along with realizations for aluminium, जो है अच्छा गासा के लिचुका है, 2100 पे आ है, प्रती टान, that should start showing some element of respite, तो यह दो स्टॉक बिल्कुल अपके watch list में है और इंडाल को के लिए of course, वो जून में company की subsidiary novelist का IPO, वो भी एक बड़ा trigger point रहे का, यहां से बड़े action का, चले इस बीच, शिकान चाहन, हमाय साथ जुरगर शिकान, गुर आफ्टनून बताईए, इस घंटे का आपका trade क्या है? यहां पर मुझे लग रहा है कि इन लेवल्स पे IRCTC, यह एक stock है, जिसे हम current level से long करने की राये रखते हैं, एक 1110-1108 के करीब trade कर रहा है, अगर इसमें तीजी बनती है, तो जो next levels आ रहे है, वो 1180 से लेकर 1280 के भी दिख सकते हैं, जो इसके all time highs है, current level से IRCTC को long करें, और stop loss यहां पर 1550. क्या पिक कर रहे हैं, क्या इंप्रेस कर रहा है, आपको options में स्पेस्वाथ, तो विदू जी, यहां पर मैं stock same रखूँगा, जो मैंने showcase, starting में recommend किया था, JSW Steel, और इसमें momentum बहुत फ्रॉंग है, मुझे लग रहा है, इसको option के सरिया भी trade किया जा सकता है, तो इसको जो 930, 930 strike price की call option है, करीवन 19 पर चल रहे हैं, यहां पर 12 रुपे का stop loss सकेंगे 12 रुपीज और 29 रुपे का target 29 और target 25 रुपे 35 रुपे का option 930 की trade कर रही है, इसको आप पिक कर रहे हैं, रचना जी, आज का FNL Superstar क्या पिक कर रही हैं आप? जी, मेरी दरव से, FNL Superstar के लिए मैं L.I.Z. Housing Finance देना चाहूंगी, on the long side, L.I.Z. Housing Finance के futures जो है, इंपोर्टन्ट सपोर्ट से, उपर की साइट पे मुवमेंट शुरू करने चाह रहे हैं, और रेजिस्टरस अभी कापी दूर है, तो यहां से 675 तक की मुवमेंट पॉसिबल ह है, अभी पिलन 650-51 पे है, और अगर हम यहां पे 642 का SL लगाए, इवन 644 का भी SL लगाए है, और अगर इसमें पुजिशन बनाए है, तो 644 के SL के साथ, यहां पे टार्गेट हो सकते हैं, आपके 660, 670 and 75. मानस, चार्ट का चमतकार? अगर ऑप्शन में टेड लेना चाहें, तो 1360 का कॉर ऑप्शन जो 25 रुपए पे टेड़ हो रहा है, वहां पर आप 18 रुपए के स्टॉपए के सकते हैं, और से 30 रुपए के टार्गेट सकते हैं, डिस्क्लोजर लिए हैं कि इस आप्शन को हमने अपने क्लाइंस को भी कु पापी पसंदार है मार्केट में टेडिया में, दो थीन की रीजन से एक, इसकी जो वरॉल कपैसिटी है 2.2 मिलियन टन्स की, जो लाइन पाइप्स और डक्टाइ लाइन पाइप्स बनाती है, इस इस अ थर्ड लार्जिस्ट इन वर्ल, जितनी स्कीम्स आ चुकी हैं अब त स्पेसिफिकली नल से जलके अगर मात करें, जो सतर अजर करोड की आउखले है, जो पाइप्लाइन नेटोर की इंक्रीज करना है, सिटी गास डिस्टीशन प्लेस के लिए, फ्रॉम 6% तो 15% जो 16,000 किलोमेटर ले आउट हुई है, वो 27,000 किलोमेटर तक लिखे जानी है अग जो जो बाइए, आगर आप मारजी करफोर्मेंस डेके, तो मुझे लगता है इंक एक्सपोनेशल गरोड शाय देखी जा सकती है, फॉर देसे जा सकती है, फॉर देसे इत्सलियन करोड की तॉपलाइन, फॉर पंद्रा सुक्रोड की अबिट्टा, ता 10-11 % परसेंट की जो तो पोस्ट हो गई होगा पर इसके ऊपर एक एक स्परेंचिल ग्रोथ होगी on top of that net debt has come down to 550 odd crores जो एक significant reduction है from a parent sheet perspective जो इनका water storage का division है यहां पे अच्छी गुरोथ हम उभीत कर सकते हैं और यह भी piping business पे गुसर है जहां पे value-added products और margins अच्छे खासे रहें तो मुझे लगता है तो मुझे लगता है तिंक diversity light पे है Capex infra related story है जो इंडिया के लिए continue होगी इसके बहुत स्टॉंग proxy है तो वेलस्पन को अच्छा लग रहा है 18-20% के हम upside देख रहे हैं with a stop place set around 560 एक clear disclaimer यह stop मेरे personal holding में नहीं है clients को note द्वारा गिया गया है clients के बास इसके holding पो सब्सक्राइब तो यह है फिलहाल आपके लिए midcap fundas चलिए सारे trades में एक बार recap कर देती हूं शुर्वात हमने आज प्रशांत के साथ की है उनका जो trade आया है वो सस्ता option के तौर पर 930 वाला call JSW Steel में 29-35 के टागिट के लिए एक मौका 12 का stop loss लगाना है फिलाइस एलाइस से हाउजिंग फिनाइन्स पसंद है रचना को 675 के टागिट के लिए एक तेजी की पॉजिशन 644 stop loss उन्होंने सजेस्ट किया मानस ने पिक किया है PVR आइनोक 1380 का टागिट और 1334 का stop loss और well-spun corporation पर एक पार by call इस समय दे रहे हैं मयूरेश जहां पर एक अच्छी खासी opportunity बनी है अच्छा एक तो और trades आपकी screen पर लेकर आते हैं जहां पर इस घंटे थोड़ा सा उपरी लेवल्स पर मुनाफव असूली का दबाव आने लगा है सान फामा सान फामा के वैसे कल नतीजे आएंगे इस पर आशीश को जोडेंगे कल तीन शार दरसल दिगज हैं जिसमें सन आपका पावर ग्रेड एन आई थिंक ग्रैसिम के नतीजे आने वाले हैं उससे पहले स्टॉक में कुछ पुजिशन थोड़ी सी कूल ओफ होती हुई मानस कंस्ट्रिंग आपने ट्रेड पहले सुझाया है अब 1544 पर करना क्या यह क्यारी करने वाला ट्रेड रहेगा क्या कल के लिए बिल्कुल देखिए अभी तक के पैटर तो पॉजिटिव है हाला कि हाय लेवल पर थोड़ा प्रॉपिट बुकिंग जरूर देखने को मिला है लेकिन जो स्टॉप्लस में पेंशन किया उसको आई दिंग पॉलो करना बिलता रहेगा तो 15 15,39 का आपको स्टॉप्लस लगाना है अगर उसके नीचे चाहिए तो आपको अपनी पोजिशन से एग्डिट करना है अब ही तक के पैंटर को देखके लग रहा है शायद पिर से हमें लोर लेवल पर बाइन इंटर्स देखने को मिल सकता है अब यहाँ पर सेन फार्मा की बात होई गई है और क्योंकि इसकी नंबर रियू है और आशिश मौजूद भी है एक बज़ जाना नंबर को गेस करने की कोशिश करते हैं सेनस लिते हैं कैसी नंबर रहेंगे इस बार क्योंकि अगर आप आज से पहले सेन फार्मा को देखे अब आप निफ्टी फार्मा इंडिक्स अब आप निफ्टी फार्मा को देखे और अपने करियर की हाइस इच्टी कर रहा है बट जो सट फार्मा था और एक बास संफार्मा का क्रॉस जार्ट रुखिएगा 1544 पे टेट कर रहा है लेकिन बीते एक महीने में इसने अंडर प कि आये में करीब 13% का साल दसाल उच्छाल देखने को मिलेगा और पूरी तरह से ये यूएस सेल्स होगी जो ग्रोथ को ड्राइफ कर रही होगी एस्टिमेड़ है जात तर ब्रोकेजिस मान के चल रही है सब कहने ही पॉजिटिव में आपको नज़र आएगा ये आँकड़ा पर शायद बढ़िया रहने वाले पर हां ऑप्रेशनल परफॉर्मेंस को लेकर स्ट्रीट सन फार्मा के लिए खासी डिवाइड़ है हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं इबीटा में 8% का उच्छाल मार्जन सौ बिस्स पॉइंट गिरेंगे गिरेंगे इसलिए क्योंकि आर एंड या तो 160 बिस्स पॉइंट गिर सकते हैं से लेकर 140 बिस्स पॉइंट बढ़त की बात हो रही है तो इस तरह से डिवाइड़ेड़े स्ट्रीट इवन मुनाफिकी बट आव्वेस से फिर रेंज बढ़ी होगा यह क्योंकि ऑपरेशनल परफॉर्मेंस को लेकर कंसेंसस है नही हम मांगते चल रहे हैं मुनाफ़ करी 20% के असपास साल दर साल इंप्रूफ करेंगा कमेंटरी इंपोर्टन होगी कमेंटरी वो यूएस एवडिय के आउटस्टैंडिंग इशूस चाहिसका हलोल प्लांट हो मोहाली प्लांट हो या इवन दादरा का प्लांट हो संफार्मा की एक्सपेक्टेशन सुनी और संफार्मा आपके स्कीन पर आप देखें तो अलमोस्त अभी तो देखें आज फार्मा बहुत स्ट्रॉंग मूब था और इसलिए वो पार्टिसिपेट कर रहा था सेक्टोरियल स्विंग में बट एक्चुल टेस्ट आप सेंथ ज स्ट्रीज एमोसल का जो अनुमान है कहता है बिकरी में करीब सवा तीन परसेंट का दबाव होगा सेग्मेंट वाइस बड़ा डिफरेंट परफॉर्मेंस होना है वी एसेफ सेग्मेंट की सेल्स एक परसेंट साल दर साल गिरेगी क्योंकि सब्डूड डिमान में कहा जा रहा है एबीटा में बहुत तगना जंप आपको देखने को मिलेगा वो ब्लेंडिड में इंप्रूव्मेंट दिखाएगा ओवराल मार्जिन्स की मुनाफ़ा 80% बढ़ेगा पर क्यू ऑनक्यू मार्जिन्स मुनाफ़े में डिक्लाइन आप एक्सपेक्ट करें क कि टैक्सेशन का एंगल होगा हायर टैक्स आउट गो हो रहा होगा और क्यों कि शैद 30% के असपास मुनाफ़ा गिरेगा चली तो यह रही बात GRASSIM की अभी काम करते हैं फिला पावर गिट समझ लेते हैं फिर इंप एक टेक्ट चक लेंगे इसपेशली ग्रासिम पे आशिष पावर गिट की इसपेक्टेशन इस बार की तीसरा निफ्टी का नंबर, पावर ग्रेड, देश की सबसे बड़ी पावर ट्रांस्पिशन कंपनी, सेल्स साड़े 6% बढ़ेंगी, अच्छा, मॉडेस्ट इसलिए नंबर नजर आएंगे, यूगि आसेट कैपिलाइजेशन पिछले 12 महिनों में केवल साड़े 11,000 कोड़ो साड़े 7% के आसपास इंप्रूव्मेंट एक्सपेक्टेड है, तो पावर गेड भी हो गया यहां पर याद रखेगा, पावर गेड आज स्टॉक अलरी काफि स्ट्रोंग मुग ले चुका है, अर्निंग से पहले, अर्निंग रेपोर्ट होने से पहले, और 326.35 पर ये डे हाई की डिजेक्टरी में और ओल टाम हाई डिजेक्टरी में टेट कर रहा है, तो यहां पर भी टेक्निकल सेंस नेरे का मतलब नहीं है, एक पर एक ग्रासिम पर आउट टूट लेता हूँ, पर सुमित के पास बी दो नंबर से उनको खंगालने की कोशिश करेंगे, ग्रासि लुक अट लूपिन, एट 16.81.50 डे हाई पर आके ट्रेट करता हूँ, सन्फार्मा कॉल गई थी, मैं सिपला अपने हॉट स्टॉक्स में मार्क कर के लिए क्या आया था, डे हाई पर है और लूपिन अगर यहां से पांच रुपे और चला तो अपने करियर हाई पर आजाए I mean, क्या यह फ्लै का ब्रेक आउट? I think किसी बड़े, I think, तागेट को आप सेंस करना चाहेंगे इस पर? I think, फेबरोरी से लेके अभी तक जाने के अल्मोस्ट चार महने से यह एक रेंज में फसाब हुआ है, सतरा सो अंदी अपसाइट और नीचे में पंदरा सो मेरको लगता है कि यह 200 पॉइंट का जब भी भी ब्रेक आउट आएगा, I think, 1700 का जो आप लेवल की बात करें, 1700 जैसे ही क्रॉस होएगा, वो सस्टेन होता है, मेरको लगता है यह स्टॉक 1900-1950 के जोन तक जा सकता है, इसके लिए एक स्ट्रॉंग ब्रेक आउट एक्स्पेक देखने मिल सकता है, 1900-1950 के टारगेट के लिए डेफिनेटली लॉंग किया जा सकता है, ओके तो लूपिन में एक उपरचुनिटी साफ देखने को मिल रही है, चलिए, दो और स्टॉक चिन पर नजरे रहेंगी, उनकी बात करेंगी, अच्छा, बाइद वे, यह ब्रिटान एक बार फिर माक कर देना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर एक बहुत बड़ा मूव इस समय आ चुका है, चले, अब बात करते हैं, दो और स्टॉक की एक पेटरनेट हेलेंजरी और दूसरा जूबलेंट फूड, दोनों के नंबर्स आएंगे, सुमित हमाय साथ है, सुमित जू इसमें थोड़ी सी वीकनेस के अनुमान बजाल लगा रहा है, चाहिए क्यों हो चाहिए वायो वाय बेसिस पर हो, और बहुत कोई फायर वाक की उमीद है नहीं, अगर नंबर्स की बात करें तो करीब करीब 1326 क्रोड रुपे के आसपास की सेल्स की बात है, वायो वाय वाय से घटके, 19.5% के आसपास सिमाही में रहेंगे, तो वायो वाय वाय बेसिस पर ऑपरेटिंग नंबर थोड़े से बेटर मान लीजे, क्योंकि जो पाम ओयल की कीमते हैं, वो बड़ी है, लेकिन चीज और मिल्क का प्राइस गिर रहा है, तो वो कंपनी को सपोर्ट कर देगा लेकिन ओवराल LFL ग्रोथ जो इनके लिए बहुत इंपॉर्टन नंबर होता है, लाइक फर लाइक ग्रोथ, वहाँ पर माइनस 2.3 पिछली बार का ये नंबर था, इस बार ये अनुमान बदा लगा रहा है कि फ्लैट साइड पे नंबर आता हो दिखाए पड़ेगा, क्यों 1994 स्टोर्स के आसपा से पहुँच गया है, प्लस इंपूट कॉस टेबल हुई है, सो कमेंटरी पार्ट कुशल रहेगा और बाकी इनके सब सेग्मेंट कैसा परफॉर्म कर रहे हैं, उनको बजार प्रिफरेंस देगा कि जोमैटो के नंबर्स के अगर बेटर होते हैं, तो श 99 करोड है, मार्जिन 7% से 9% की रेंज में रहेगा और मुनाफ़ा भी करीब 614 करोड से 740 करोड रुपे के आसपा साएगा, तो वायो वाय बेसिस पर नंबर्स पर टिक है, लेकिन Q-on-Q नंबर्स वीक हैं, मार्जिन Q-on-Q बेसिस पर 3% के आसपा से एक ड्रॉप लेते हो द दहेज और कोची दोनों की यूटलाइज़ेशन में, दहेज का 100% के आसपास का यूटलाइज़ेशन है, कोची अकरीब पर 20% के आसपास का यूटलाइज़ेशन आने का अनुमान लगा जा रहा है, थोड़ा सा डुमेस्टिक गैस सप्लाई में एक डिक्लाइन था, तो वो ओवराल नंबर्स के ओपर और वॉल्म के ओपर इंपैक्ट करेंगा, हलाकि पी एंजी वॉल्म जो है, 28% बढ़ने का अनुमान बजा लगा आकर चल रहा है, तो ओवराल नंबर में YOY अच्छे, Q&Q वीक, इसके नंबर्स रहेंगा, जूबलेंट में YOY फ्लैक टू अब जूबलेंट की हाल भी स्क्रीन पर लेकर आएगा, प्लीज उस पर एक ताजा फिर कॉल लिया जाए, कि ज्यादा ट्रेडबल इस समय क्या दिखाई दे रहा है, जूबलेंट फूड आज करीब देड़ पर सेंट ऊपर है, गावा जी बताईए, ट्रेड दिख रहा है क कि पिछले हक्ते हमने देखी बात की थी, लग रहा था मुझा कि बाट्मिंग आउट प्रसेश शुरू है, और वो कंटीनी हो, कायम है, ट्रेड करें 474 का, स्ट्रॉंग सपोर्ड दून 460 का, तो जब तक 460 है बरकरार है, अप मूँ आन है, पुछ सकता है 500 का जोन भी दिख रहे हैं, जूबलिंट देखेंगे, कल नंबर में क्या डिलिवर होता है, सेम स्टोर सेल्स ग्रोथ के फ्रंट पर कंपनी वाकई में कितनी बढ़त दिखा पाती है, इस बीच बाजार का हाल आपकी स्क्रीन पर, निफ्टी बैंक में जो दबाव बना था, वो कायम है, अब सब भी 100 पोइंट नीचे, मिट कैप्स में अच्छा खासा पिकाप और निफ्टी खुद, स्टेडी है करीब सेती संकु के बढ़त के साथ, मेरभून इरानी हमाए साथ जुड़ रहे हैं, बिग मार्केट वोईस में, मेरभून गुड आफ्टरनून, अब ये चार जून तक ये क्या और वॉलिटिलिटी बढ़ती भी दिखाई दे सकते हैं, इस्पेशलिए इंडिया विक साइड हम काफी क्रेजी नंबर्स लगबग हरोज देखते हैं, और इस वॉलिटिलिटी में रीटेल निवेशकों को क्या करना है, अपने आपको कैसे करना है, अगर उस पर कोई राय हो तो बताएं. नतिजह होगा कितने सीट्स बीजेपी लाएगी. अगर बीजेपी अके ली की, तो मार्केट विल टेक एवरिटिंग इन इस ट्राइट बेल, और उसे उपर आता है, तो डेफिनेटलि यहां से चार पांच, छे साथ परसंट मार्केट बढ़ सकता है, तो इंडिविजन स्टॉक्स पाइस, पीपल हो तो कॉंसेंट्रेट ना पाइस, तो कहीं पर एक बार आप वैलुएशन को देको, काफी सारे स्टॉक्स ऐसे हैं, जिसकी वैलुएशन पचास, साथ, सटर ताम हो गई है, जहां पर उनकी कॉर्परेट गोर्थ इस जा सेवन एक नाइन परसंट, जिए प्रॉफित गोर्त ती, तो हाँ के छे मेने से चले नहीं, एक अच्छा नतीजा और स्टॉक ठाक जाता है, उदारण आज देखें, बालकृषन इंडेस्टिस को क्या हो गया, पिछले छे मेने से इन्वेस्टर्स को ठाका दिया था, जिसने एक साल पहले लिया था, उसको बड़े रिलीव हुई है, आज का स् जिसमें पिछले छे साथ, आठ मेने से कुछ हुआ नहीं स्टॉक में, इग्नोर पड़ा हुआ है, और एक या दो अच्छे नतीजे आएंगे, तक स्टॉक एंगे रिट रिटन, ऑन दे अधर एंड, वो स्टॉक देखें, जहां पर डाउंसार लिमिटेड और अपसाइड आपकी जानका दर्शिकों को यह ध्यान जाना चेह कि जो स्टॉक बहुत बढ़ गे हैं, वैलुएशन महेंगा है, थोड़ा सा पैसा निकालना मेरे ध्यान से बिलकुर उचीत रहेगा, और पॉसिब्लोई दिप्लोई अच्छे नतीजे, जहां पर डाउंसार लिमिटेड मुट्पिकिंग तक हम बिल्ट रोख बिल्ट ग्राउंस मेरे ध्याने बडी बारात ले गारे गारे अच्छे निकालना मेरे अच्छे पर बिल्ट बेच के बीच ओध लेगा उसके उपर का नंबर आता है, तो फिर वो तगडीब बिल्ट बिल्स ऑंट यह जान से बिल्कु तेजी आतिश बाजी की तयारी भी होनी चाहिए आपने PSU's mention कि of course they've made a comeback and they've made a very strong comeback मेरबून, आप मिसाल के तौर पर B.E.L. का शेर देखिए, जो numbers company ने post किये हैं और उसे पहले अच्छी कासी prepositioning उस talk में हो चुकी थी, इसलिए आज वो करीब 6% टूपर है, अनलाइक Balakrishna Industries जहां पर prepositioning नहीं थी, इसलिए वो बड़ा मोव आज देखने को मिला है लेकिन in PSU कंपनियों में valuations के तौर पर attractiveism में कुछ दिख रहा है क्या अश्रदा आप you're one of the anchor जिसको मैं बर्सों से चो में इस वेब्बे में positive on PSU stocks और इसमें मेरा खास करके एक सेक्टर रहा है वो energy mining power तो इसमें power grid हो के NTPC हो के coal India हो I have liked the stocks अपने अच्छा सवाल पूछा है कि अभी क्या, मैं टाओंगा कि perception आप जो मानते हो perception से market चलता है perception यह है कि आज का जो promoter है यानि कि government of India हो एक strong promoter है तो जो PSU कोई कूछता था नहीं 12-13 साल पहले यह था हम लंगट के चलते थे कोई देखता था भी नहीं उसको अब सुदनली देखता था भी नहीं उसको now suddenly they have come to the fore has the business grown? Yes बट यह जो moment आई है इसमें जो the valuation gap between the private sector companies and the public sector companies the valuation gap has been more or less bridged सवाल इतना अच्छा है कि मैं धून रहा हूं जवाब मेरा जवाब यह रहेगा कि now learn to possibly sell a little bit individually in certain PSU stocks थोड़ा सा हलका होना बुरा बात नहीं है क्योंके optimism has gone in valuation gap private sector, public sector के बीच में नहीं है I remain positive मेरा investment है in PSU stocks especially in the energy and power sector but फिर भी यह time आया है कि थोड़ा सा अगर आपके पास 100 रुपे का शहर हो तो 10-15 रुपे का हलका होना I think ठीक रहेगा there is no harm because other opportunities have come your way में इसलिए कह रहा हूं because there is too much of money which is going into the stock, there is too much of optimism ultimately ultimately earnings में translate होना पड़ेगा so while I remain constructively positive on the PSU sector, PSU stocks especially in the energy and power sector मैं इतना जरूर कहूंगा कि there is a lot of loose money which has gone into the stock and it is momentum में उपर बढ़ते जा रहा है so people have to be a little bit to vary and be selective in what they are buying जान रखो कि second phase के बाद और यह fourth phase के बाद अगर अब प्राइस देखो तो already around 5-10-15% above what they were तो मैं नहीं का रहा हूं के शाफ का आने बाला है मैं का रहा हूं के जभी भी आप incremental money राते हो अपने आप से एक सवाल पुछेगा के will I get this stock at a lower price again if the answer is yes what is the hurry या फिर आप देखेगा के अगर अगर अपसाइड is more than the possible downside then you can go and buy otherwise I think put the brakes right now wait for a more opportune time maybe in the next one-two months you may get things lower I don't know the point is they have gone up too sharply आज के लेवल से मैं कितना पैसा बनाऊंगा यह stocks में जो already मेरे पास है now already आपके पास है और अपको थोड़ा सा हलका होना है 5-10% I don't think would be a bad idea but people who are positive from the longer term angle I am also with them अभी भी कह रहा हूं कि PSU sector PSU stocks basically I like it is only the question of going up too sharply तो will I buy more will I lighten myself that will depend on the individual investor आपके मेरे बुन नवश्का विरियंदर बोल रहा हूं ड़ी स्टूडियो से मैरे बुन अभी last week जब मेट की टिपनें थी कि मौनसून इस बर बहतर रहेगा long term averages से positive divergence है और in fact second half में ला निना की possibility है जो कि मौनसून को और अच्छा करेगा second half में FMCG में बहुत कुछ चला जैसे कि आपने पहले प्रश्ट के उत्तर में कहा कि आपको थोड़ा home work करना पड़ेगा क्या नहीं चला क्या perform कर सकता है events के मद्दे नज़र डाबर मेरी को इन्होंने पार्टिसिपेट नहीं किया एच्वल ने पार्टिसिपेट अब तक नहीं किया FMCG के अपस्विंग में महीं कोल गेट, नेसले, ठाडा कंजूमर गुद्रेच से भी सब ने स्ट्रॉंग मूव दिया एच्वल ने पार्टिसिपेट ने इस इस मौनसून के अच्छा समाने होने के मद्दे नज़र अगर अच्छा होता है अगर बचेट विच फॉलोस अगर वहां पे थोड़ा सा धील चोड़ते है अगर कॉमन मैन अगर मिडल क्लास को थोड़ा कंसेशन मिलता है I definitely feel there is a leg up for all the stocks. The point यह है वरें, यह भाव पे मैंगर लेता हूं so I am protecting myself on the downside, no doubt about it. अगर जोबी stocks आपने मैंने किया है, मैंने को छोड़ का जा पे commentary काफी positive थी after the results. दाबर और अगर हिनुस्ता लेवर को देखी, over the last 2-3 years the stocks have done nothing. The point is, जैसे मैंने कहा, मैं अपने अपको contradict नहीं करूंगा, लेकिन मैं ताहूंगा एक ऐसा स्पेस है जिसको I would still say that's the only defensive sector in the market today. दूसरा स्पेस पुब्लिक कहती है फार्मा, मैं बिलकुल negative हूं because valuations जतने भड़ गे है फार्मा स्टॉक्स के, whereas earnings growth is not there. So I will stick with the FMCG, especially जो लोग मार्केट में सोचते हैं कि बहुत हो गया, तोड़ा सा नफ़ा लेने दो and let me park myself on Hindustan lever and Mariko and Dabar, they can definitely do it, it would not be a bad idea. But angle of making money, good money, I think that is still some time off because at the end of it all, आपका volume growth कितना होता है, is going to be a very important determining factor. So cost of raw material possibly थोड़े से कम हो जाएंगे, if the monsoon is good, all fine. But ultimately the volume growth has to possibly pick up for these stocks to perform. So I would say downside limited, upside will come, but is it attempting by right now? I would say possibly no. There are other opportunities elsewhere. अगर मार्केट आपको चांस देता है, I promise you that there will be better opportunities elsewhere outside the FMCG pack. Now I will say something, कि FMCG में at least three stocks, or one of them which you have mentioned, are in my personal portfolio and I am continuing to hold it, को इरादा निये बेचने का, but at the moment, to your question, I am not adding also. Okay, that's fine. I mean, ठीक है, आपका पॉइंट लिया यहां पे, महर्बून. अचा है, एक दो स्पेस हो, महर्बून, आप देखी रहे हैं, I mean, M&M ने क्या मूव दिया, I mean, all-time high. अमेरिक हाल से, ये आखरी के 500 रुपे का सुइंग तो शिर्फ महीने, डेड़ महीने के अंतराल में आ रहा है, टारा मोटर, स्मारूती, इसके मद्देनाजर कोई आटो एंसिलिरी स्पेस की मैजमें जिससे आपका इंट्रेक्शन हाल में हुआ हो, अपर आटो सेटर के बारे मेरा व्यू पॉसिटिव रहा है, ये जो शाप मूँ आया है, इसमें तोला सा टेम्टेशन हो रहा है, पैसे थोला निकालना हो रहा है, निकाला है, अभी तक नहीं निकाला है, लेकिन आटो एंसिलिरी में मैं कहूंगा कि कल जो बालकृष्ण इंडेस्टिस के रिजल्ट आया थे, वह सिंप्ली सूपर्बू, सारे पर्रमीटर में और थे बी deepest, रॉप्रанд मार्के शेर मैंनेजमेंट कहता है, बालकृष्ण इंडेसर तर्स परंसनल हो जाएगा अग्ले तीन साल में, अग्ले जुद्सके अग्ले से बिक बउसे यह रहा है, और अगर अग्ण भलकृष्ण के देखो, साइड में चल रहा था, कुछ ने कर रहा था, सदंदी जान आ गया, कल शायद मैंने केता होगा, बर शायद कल टीवियर स्ट्री चक्रा किटसा स्टॉक कभी हो सकता है, so I think people have to look out for stocks in the auto, auto में front line auto में जदा कुछ है नहीं, लेकिन side में, auto ancillary में, look out for names, जहां पे, names are good, numbers आये नहीं, थोड़ी से disappointment है, और एक number या दो number आजाएंगे, एक दो quarter के number अच्छे आजाएंगे, you will see a superb 10, 20, 30% growth, उसने बालकृष्णा इंडुस्ट्री वस्कॉलिफाइं, उसने बालकृष्णा इंडुस्ट्री वस्कॉलिफाइं, unfortunately, stock आज अज बढ़ गया, मैं आज आज आपसे बात कर रहा हूँ, so maybe a pullback, if and when it happens, would be a good opportunity to buy into बालकृष्णा इंडुस्ट्री, I think the stock has to go higher from here, और शायद TV अश्री चक्रा जिसा भी stock आगे चलके बढ़ सकता है, मैंने, recommendation नहीं मेरी तरफ से, numbers are according to me, yet to come, ज़्यादा वॉल्यूम ने वो stock ने, but I think, Darshak, आपके, should look into such stocks, which have not done too many things, well-managed companies, good balance sheets. मैं, in fact, आपसे metals पूछने वाली थी, लेकिन आपने इस जवाब में ही कह दिया कि, पुचे, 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 दर्शकों को ऐसे stocks जूनने चाहिए, जिनमें जादा action नहीं आए, लेकिन action आप Hindustan zinc में देखिये, अब यहाँ, इस move को, वो silver से जोड़ा जा रहा है, considering वो एक बहुत बड़ा play Hindustan zinc में है, लेकिन going forward in metals की rally में और कितनी तेजी आ सकती है, मैरभून, इसमें कुछ position है आपकी? I think OEB metal analyst को आजा पूछिये, I think he will only talk of demand going to grow, supply की कोई बात ही नहीं कर रहा है, तो China ने जो measurement announced किये थे, जसे property market को stabilise करने की कौशिश के, उस से metal price बड़े, हाँ बड़े, industrial output के number जो आया थी April के वो बड़ादाद expectations, answer is yes. Now all positive manufacturing data जो चाइना से आया थी, all this translates into increased demand for metal. Heavy investment गया है, global infrastructure में, higher defense spends हुआ है. Last time, what China is possibly going to do now, last time जभी उसमें किया था, वो सम्वेर in the mid 2000s, and we see a mad bull train, हम लोग ने रेखा था, metal prices में. Now, somewhere most analysts and marketmen are extrapolating it कि यह जो cycle, जो 2000s, mid 2000 आया थी, यभी चाइना ने reforms announced किये ते, जिससे metal prices बढ़े थे, वो शायद यह शुरुवात हो सकता है. So will metal stocks go up? Honestly, very difficult to state. But if this bull run has actually started, we could go very far. यह भाव में पैसे लगाना, I think I cannot honestly justify, because Indian metal stocks relatively are the most expensive as compared to other metal stocks in the world market. But the momentum जो चालो हुए, it can definitely drive metal stocks further up. Ultimately, we will have to see if the supply factor and the demand factor match होता है कि नही बढ़े है कि यह एसा नही होना चे कि यह momentum खतम होने के बाद, we can again see metal prices come down. So I am not saying that will happen. मैंने ही कहता हूँ नही बोल्टरन चालो हुए है. But it is possible a new बोल्टरन could have had started in metal stocks and metal prices. The point is, it will affect other sectors because the cost of production will go up, that is a different issue completely. But आच के प्राइस पे, defending them in terms of valuation, honestly, Arshadaji, it is very, very difficult. The factor which is going in favor is the momentum, people are just buying into the Tata skis and the sales of the world and the Narkos and Hindalcos of the world. And maybe there is still some more upside from a trading angle, but from an investment angle, I think it's a little too early to conclude a new bull run has started. मैं मैं बहुब है शुक्रिया आप इसका एके में शामिल हुई सेभी सेक्टर्स पे और स्टॉक्स पर अपने आरा रहा है. अब एक काम करते हैं, indices आपकी स्कीम पहलाईए. 22526 इंट्रेडे में हमने सफर कहां तक कताय किया लग भग लग भग हम गए 591 यानि करीब 2600 कि डिजेक्टरी को स्ट्राइक किया बैंक निफ्टी बिल्कुल स्थेर रहा बैंक बैक फूट पेरा 48,40 कल के लिए क्या करें एप्रोच करहेंगी इंडिसिस प्यानुज स्विंग रहा लेकिन वोल्टिलिटी काफी रही और करीब करीब 22,525 इंडिसिस पर व्यूग क्या रहाएगा कल के लिए बिल्कुल दीए अब ये मार्केट देटेडर की मार्केट है इसमें आपको बहुत अग्रेसिव होके काम नीच एक प्रेयर है कि जो आज का लोग आज का हाई है वो वेल डिफाइन रेंच है आप मार्केट के लिए आज देखिए मार्केट में दोनों जोन को रिस्ट करा ब सबसे बड़ा पैसा यहां पर मेर्बुन की बात में सुन रहा था जहां आपको स्रिक्ली इंट्रडेयों काम करना पड़ेगा पोडिशनली अगर आपको रहे हैं तो आज का लो अब आपका निया स्वाप्रोस बन जाएगा विरू आज के लो ने एक ओची सावित कर दी कि अब 20 डेमा जो है निफ्टी के लिए एक सफ़ोड का काम करेगा जो पहले क्रेजिशनल के काम करता है तो यहां पे निफ्टी पर आपको एक इंटर रिव्यू रख की ट्रीड करना पड़ेगा और बैंक निफ्टी पर कोई पोई पोजिशन कहरी नहीं और मिथल्स पे स्टेंथ है रहेगी और आई थिंग इसी पर फोकस की जाएज अफ नहीं चलिए अब एक आम करते हैं आज फार्मा में कुछ बाइंग थी आज अगर आप देखें स्कीन पे ख्लोजिंग में जाते हैं ते कुछ बाइंग दिखाए दिए डीलर्स कैशेस कर रहे हैं इस वक्त तो वीरू जैसे कि आपने कहां मेटल्स और लाश्ट वीक मेटल्स पे भी बहुत सारे डीलर्स के र टार्गेट्स देखने को मिल सकते हैं यानि करण मार्केट प्राइस से आपको 20-30 रुपे की अप्टिक देखने को मिल सकती है ओपन इंटरेस में लगबख 4% का इजाफा हुआ है में सीरीज में और कहीं न कहीं यहां फ्रेश लॉंग आपको आज के सत्र में बंते वे नज इसने को मिल रहा है ओके तो भेल नंबर्स जिसके आज इंतजार है उससे पहले वहां पर एक अच्छा खासा विल्डा पर और ऑफकॉस औरो फार्मा की भी बात चीत हुई है चली बीटी एस्टी एस्टी बीटी किन ट्रेड्स पर करना है फोकस श्रिकान बताई आपका ट् प्रिटी बिलकुल तो देखे मुझे लग रहा है कि यहाँ पर फटीलाइस टॉक में अच्छी कासी तेजी बन सकती है और अगर इन सभी स्टॉक्स ने अगर किसी एक स्टॉक को अगर चोना है तो मुझे लगधा है चंबल फटीलाइजर चंबल फटीलाइजर जो भी 402 च आपका ट्रेड जी आपका ट्रेड जी में तरफ सभी लॉंग ट्रेड रहेगा और देडिल बीन आयर सिर्टी सिर्टी के फूचर्स हम यहां पे यारा सो पांच पर ऐसे लगा के टार्गेट लगाएंगे यारा सो तीसोर चालिस्टा ओक्या या सी थी सिर्टी कर रहेंगे अब 1119 पर प्रशानत आपका ट्रेड करेंगे वेर्टनस्टेम ओर्णिंग के लिए मुझे HDFC काफी अच्छा लग रहा है और यह करीबन 3800 के उपर ट्रेड कर रहा है 3755 यह मेना स्टॉप लॉस होगा करीबन 1 परसेंट और यहां से जो टार्गेट होगा वह होगा 3930 कर रहे हैं मानस आपके ट्रेड करेंगे मैं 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 मेट्रो पॉलिस में खरीजारी करने की सलाह देता हूं कि यहां पर स्टॉक काफी समय से 1900 के आसपास राइस कर रहा था कर रहा था लेकिन आज 1900 के बीच हुआ है बेटर वाल्यूम देखने को मिले हैं तो मेट्रो पॉलिस के फ्यूचर में आपको नसरारी गावाजी आपका ट्रेड क्या रहेगा रहेगा अधी लॉंग और अम्बुजा सिमिंट ट्रेड करेंगा 630 ट्रॉपवागा 625 पांच बेगा तागेगा 650 640 वर्स टागेट तन 650 पॉसिबल है अम्बुजा सिमिंट तो यह फिल हाल आपके लिए अम्बुजा सिमेंट में साफ नजर आ रही है चले कुछ और ट्रेड स्क्रीन पर रखते हैं जहां पर अच्छा खासा मोमेंटुम देखने को मिला है इंद लास्ट हाफ आर अफ ट्रेड थोड़ी-थोड़ी कोशिश बैंकों में दिख रही थ एफेक्ट हो सकता है। इंडिया को बिल्कुल लॉंग किया जा सकता है अगर आप रिलेटिवनी किसी और स्टॉक के साथ बेगर कंबर करते हैं तो इसमें जो परफॉर्मन्स है वो काफी बहतर है करन्ट लेवल से अगर सिट बैंक लॉंग करना है 830-35 तो यहां पर हमें जो स्टॉक लास रखना पड़ेगा वो हम रखेंगे एट 810, 810 का स्टॉक लॉस रखें और यहां पर शायद डिविडेंट भी अनाउंस हो चुपा है तो वह एक्स डिविडेंट भी हो सकता है लेकिन और आल हमें लगता है कि स्टॉक 870 के लेवल्स आने वाले कुछ दिनों में दिखा सकता है जो बजार था वो कैसा था ब्रेथ इन डेरिविटिवस आपके स्कीन पर स्टैट्स आएंगे लॉंग शॉट लॉंग अन्वाइंडिंग और शॉट कवरिंग के पिछले मेरे खाल से पूरे लास्ट वीक एप्रोक्सिमेटली 60-80 के रेंज में अड्वांस थे और आज शॉट कवरिंग 29 में और 73 में शॉट और लॉंग अन्वाइंडिंग प्रॉफिट को कैश में करूबर करिंग तिननसी तोगी कम नदर आई जी सेल हिंदुस्तान का अपर बीपी सेल वोड़ाफोन आज इन सबीरे काउंटर्स ने काफिर स्ट्रॉंग मूव दिया इन फैक्ट वोड़ाफोन का क्लोज आज बहुत दिनों के बाद अब अल बॉइंग एविजस आया बाकी बालकेशन इंटरस्टी इस पोस्ट अर्निंग्स मूव शाप हर जगे मैधिल्स की प्रिजेंस है यहाँ पर हिंडाल को विदान ता भी अल मगर आप देखें अर्निंग्स के बाद का मूव काफिर स्ट्रॉंग था यहाँ तक डिरिवेटिव बैंड का सवाल है आई-एक्स अपनी मार्केट वाइट पोजिशन लिमिट के अप्रॉक्सिमेटली एक सुपांच परसंट हिट कर चुका है यह जाएगा डिरिवेटिव बैंड में नाल को करीब 100% हिट कर चुका है पी एन बी 97% तो यह तीन स्टॉक्स की कल डिरिवेटिव बैंड में जाने की पूरी गुंजाइश है बाकी बाहर कौन आ सकता है मार्किट वाइट पोजिशनल लिमिट से सिंख हो गई यह है लिमिट अब 79% तक सेल की हिंदुस्तान कॉपर की 78 तक और बिरला सॉफ्ट की करीव 80% तो यह पॉसिबल कैंडिडेट्स हैं जो की डिरिवेटिव बैंड से बाहर आ सकते हैं एक स्टॉक में और जाते आते हैं क्लोजिंग में मार्क कर दूँ यहां पर डाबर मैंने कुछ दरों पहले महरबून से इस पर बात की भी थी जड़ाबर लिखा यह प्लीज स्कीन पर डाबर ने इस बार लेट इस तेजिम पार्टिसिपेट किया बट आज डाबर की क्लोजिंग आती वी अबव और बूइंगे जगह बहुत अच्छी है जहां पर आपको एक अच्छा काज़ा बाउन बैग देखने को मिल सकता है अब देखिए कली स्ट्राइजी यह रहेगी कि अगर 545 के ऊपर सुस्टेंट करेगा तब यहाँ पर खरीदारी करेंगे 537 के स्टॉप लॉस से और उस केस में आपके जो टार्गेट रहेंगे वो 555 से 560 की रेंज में होंगे तो खरीदारी 545 के ऊपर करनी है ओके तो यह फिल हाल आपके लिए डाबर पर एक व्यू थोड़ा सा टाइम दे 5 रुप उपर शायद वो स्टॉक एक बहतर ट्रेड तेजी के तरफ इशारा करेगा टेक महेंदरा मुझे आदे यह बीरू मेंचिन कर रहे थे जब हमने पारी इस कारेकरम की शुरुवात की थी और कई सारे टेकनोलोजी काउंटर का जिक्र हुआ था वो भी डेहाई के आसपास क्लोज करता हुआ दिखाई देगा साथी साथ ग्रैसिम जो हम मेंचिन कर रहे थे उसमें अचानक आधे पसंट के गेंज है कल धियान रखिएगा ग्रैसिम के भी नतीजे आने वाले हैं तो यह दो ट्रेड जहाँ पर आधे आधे पसंट की गेंज दरह से लोग कैरी करके जा रहे हैं प्रिशान्थ ग्रैसिम के तेजी के ट्रेड में पक्ष में है या नहीं? जी अश्या जी मैं ओवर आल इंफाक्ट सिमेंट सेक्टरी ट्रैक करना था ग्रैसिम एसी सी बड़ मुझे लग रहा है यहाँ पर थोड़ा सा वेट करना चीए क्योंकि एक रेजिस्टन्स के करीब है और अगर किसके वास ग्रासिंग की पोजिशन हो तो जो आज का लो बना होगा है अल्मूस 2400 यह आपका इस टॉपलास होना चीए पर फ्रेश खरदारी में थोड़ा वेट करोगा क्योंकि हम रेजिस्टन्स के काफी कारीग है ओके तो फ्रेश खरदारी मेरे ख्याल में कल ही मौका आपको मिलेगा इस टॉक में कंस्रिंग कल नतीज़े आने वाले हैं बहराल मार्केट क्लोजिंग पर 22.600 तक हम पहुँचे थे लेकिन वहाँ पर टिक नहीं पाई लेकिन 22.500 आपके बाद लेवल करीब फ्लैट क्लोज 8-9 पॉइंट की बढ़त देखने को मली है आज निफ्टी बैंक में लास्ट आर में हमने देखा एक अग्रेसिव सेलिंग आ गई इसलिए वो 200 पॉइंट मिंटो में आ चुका है नीचे इंडेक्स इसी ने ड्रैग किया है सेंसेक्स आज करीब परीब 100 पॉइंट नीचे अड्वांस टिकलाइन रेशो थोड़ा सा नेगिटिव होता हुआ मिड कैप इंडेक्स पॉजिटिव लेकिन स्मॉल कैप्स में दबाब बनता दिखाई दिया है आईटी काउंटर्स में कुछ स्टॉक्स में तेजी आई लेकिन पूरा इंडेक्स चड़ नहीं पाया है इसलिए आपको वहाँ पर थोड़ा सा नेगिटिव क्लोज आता दिखाई देगा वेरी क्विकली आपके लिए लेकर आते हैं सेक्टोरल स्टेती तो आज बैंकों ने दबाब डाला FMCG स्टॉक्स में दबाब बना IT थोड़ा सा सॉफ्टर साइट पर था तेजी CPSC इंडेक्स में और सरकारी बैंकों में जरूर देखने को मिली Capital Goods में एक और सत्रत तेजी वाला साबित हुआ है On The Bell आपके लिए लेकर आते हैं अब Heat Map तो 2500 पर जो Nifty जाकर टिका है उसके लिए आज का सबसे बड़ा ट्रेड मेटल्स था Hindalco, Tata Steel, JSW Steel ये दिगज नहां पर खरदारी देखने को मिली आज Cold India में भी पंक लगे हैं लगबग 4.5-5% की तेजी और Tech Mahindra जैसे ट्रेड्स, Britannia जैसे ट्रेड्स, Sipla, Davies जैसे काउंटर्स में खरदारी कुछ बनती हुई दिखाई दी सरकारी बैंकों में अफकोस State Bank of India आज का टॉप परफॉर्मस साबित हुआ है ड्रैग कहां से आया, Nestle, 1.5% नीचे मारूती, Hero Motor जैसे काउंटर्स, कमजोर और बैंकों में आप देखिए आधिय पसंट का दबाव HDFC में एक पसंट तक का नुकसान देखने को मिला है ICICI Bank में एक पसंट टूटा है Indecent Bank जैसा काउंटर, को तक कोशिश कर रहा था कुछ संबलने की, लेकिन 0.18% तक का ड्रॉप इधर भी नजर आया है कुल मिलाकर आज का दिन, निचने लेवल से रिकवरी वाला जरूर रहा हो Intraday में, लेकिन लास्ट 10 मिनिट में हमने देखा एक बहुत ही शांथ क्लोज और Nifty Bank ने मार्किट को किया है द्रैग, 200 पॉइंट का नुकसान ये है आज की क्लोजिंग, लेकर आते हैं सीधा सौधा का फटा-फट से अपडेट आशीश और नीरज के बीच का मुकाबला किन स्टॉक्स ने सबसे जादा आक्शन दिखाया है आशीश के लिए वो ट्राइडेंट और VRL मंदी वाले ट्रेट्स थे, तेजी में वील्स और अफकॉस BEL वहीं अगर आप नीरज का पॉर्टफोलियो देखेंगे तो उन्होंने हिंदिस्तान जिंक, हिंडालको जैसे ट्रेट्स पकड़े अच्छा, मोमेंटम इन स्टॉक्स में दिखा और साला साथ टेक, अल्फ जियो देए दूसरे ट्रेट्स पे जहां पर अच्छी तेजी बनती हुई दिखाई भी है ओके, तो ये थी आज की क्लोजिंग और एक्स्टीम बॉल्टिलिटी, निफ्टी एक्जेक्टिकर आप देखे बाइस पांस सुनों पे यानि बहुत बड़ा कुई अगर आप देखें बदलाव यहां नहीं हुआ और बैंक निफ्टी में हार डेबल से डिप और करीब करेब से अंतारे इस दोसों के डियेक्टिकर से स्लिप कोई लेकिन आज का सेंटर पर ट्रेक्शन था मेंटन्स कल बैंक निफ्टी के एक्सपारी है, एक आप्शिन जोन में फसा हुई इंडिक्स क्ल क्या करेगा झाल